Great good morning to all. मैं स्मित कुमार सिंह आप तमाम UPSC एस्पिरेंट्स या अन्य कोई कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे विद्यार्थियों का इस मगध पुत्र यूट्यूब चैनल में अभिनंदन करता हूं। माय डियर फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में जानेंगे कि प्रीलिम्स, जो कि कह सकते हैं कि लेस देन 90 डेज या फिर मोर और लेस अप्रॉक्सीमेट 90 दिन शेष रह चुके हैं, तीन मंथ तीन महीना शेष रह चुके हैं और इस तीन महीने की अवधि में अब हमें जो है प्रारंभिक परीक्षा की जो Prelims Examination है, Preliminary Examination है UPSC Civil Services 2021 का, उसकी प्रिपरेशन कैसे की जानी चाहिए। तो इन्हीं जैसे कह सकते हैं कि मुद्दों पे आज इस वीडियो में एक डिटेल कह सकते हैं approach, detail discussion, detail analysis करेंगे कि how to prepare for UPSC Civil Services Prelims Examination 2021. So uh, in this video we will discuss few points and uh, elaborate the um, all the points in details. So let us start. हम लोग इस वीडियो में आज कुछ प्रमुख बिंदुओं पे, कुछ पॉइंट्स पे जो कह सकते हैं कि विस्तृत चर्चा करेंगे कि प्रारंभिक परीक्षा की प्रिपरेशन या तैयारी कैसे की जानी चाहिए सिविल सर्विसेज 2021। तो पहले मैं बता देना चाहता हूं कि भले ही UPSC Civil Services का ऑफिशियल नोटिफिकेशन या गैजेटेड नोटिफिकेशन अभी कमीशन के द्वारा रिलीज नहीं किया गया है, लेकिन फिर भी जो है हम लोग का जो एनुअल कैलेंडर है वो ऑलरेडी रिलीज कर दिया जा चुका है और वो कह सकते हैं कि प्रारंभिक परीक्षा का जो तिथि है वो 27 June है। पहले जो है ये first week of the June होता था, लेकिन इस बार ये last week of the June है, शायद कोविड नाइन्टीन या और चाहे जो भी इशूज रहे हों, लेकिन यह डेट जो है प्रारंभिक परीक्षा का वो फिक्स कर दिया जा चुका है, वो है 27 June 2021 को। तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज हो या ना हो, उसकी परवाह ना करते हुए हमें प्रारंभिक परीक्षा की जो है तैयारी और प्रिपरेशन कह सकते हैं कि जारी रखना चाहिए। अब बात आती है कि तीन महीना शेष बचे हैं, इन तीन महीनों में प्रिपरेशन कैसे की जाना चाहिए या अब तक आपकी जो प्रिपरेशन रही है उसे कैसे और सुदृढ़ और कह सकते हैं अच्छी तरीके से कह सकते हैं एक स्ट्रेटेजी, एक प्लान बना के अपनी प्रिपरेशन को और कह सकते हैं कि अच्छी से अच्छी बना सकते हैं ताकि प्रारंभिक परीक्षा में हम सफलता अर्जित कर सकते हैं। क्योंकि प्रारंभिक परीक्षा ही कह सकते हैं कि फर्स्ट डोर है, पहला स्टेप है जिसे क्रॉस करने के बाद वो फर्स्ट विंडो है जिसे पार करने के बाद आप मुख्य परीक्षा के लिए कह सकते हैं एलिजिबल होते हैं। तो अगर प्रारंभिक परीक्षा क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे तो मुख्य परीक्षा में आपको बैठने का अवसर और अपॉर्चुनिटी कह सकते हैं कि आप खो देंगे, मिस कर देंगे। तो ये आवश्यक है इस फर्स्ट विंडो, फर्स्ट डोर से जो है हम पास करें, इसे क्रॉस करें। तो अब आ जाइए बात करते हैं कि इसे कैसे क्रॉस करना है। तो सबसे बड़ी पहला पॉइंट है कि जो हमें UPSC civil services prelims examination की प्रिपरेशन स्टार्ट कब से करनी चाहिए, तो इसको कह सकते हैं कि एक जर्नी होती है एक और डेढ़ साल पूर्व से, मतलब आप कह सकते हैं कि पिछले जून से कह सकते हैं कि इस जून तक एक साल की प्रारंभिक परीक्षा के लिए, ताकि करंट अफेयर वगैरह सब इसमें कवर हो जाते हैं। अब आ जाइए बात करते हैं कि यह तो ठीक है, लेकिन प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी स्पेशली कब से करनी चाहिए, क्योंकि देखिए UPSC Civil Services का प्रिपरेशन जो है इंटीग्रेटेड होता है, मेंस और प्रारंभिक कह सकते हैं प्रीलिम्स दोनों का इंटीग्रेटेड कह सकते हैं प्रिपरेशन किया जाता है। कोई साइलोस में या फिर एलोन आप किसी का प्रिपरेशन कर नहीं सकते और कह सकते हैं वो शोभनीय भी नहीं है और आपको वो कह सकते हैं कि हेल्प भी नहीं करेगा। तो ये आवश्यक है कि मेंस और प्री का जो है इंटीग्रेटेड तैयारी अब तक आप कर चुके होंगे, और जो कह सकते हैं जून से इस जून तक, तो अब अब अब, अब आपके पास तीन महीना बाकी है, तीन महीना शेष है, नब्बे दिन शेष है। इस नब्बे दिनों में आपको है अब जो है प्रारंभिक परीक्षा पे Prelims Examination पे विशेष ध्यान केंद्रित करना है। आपको अधिक से अधिक जैसे फोकस अप प्रीलिम्स पे करना होगा। अब कुछ दिनों के लिए, मतलब इन तीन महीनों के लिए जो है आपको कह सकते हैं कि मेंस के थोड़ा कह सकते हैं कि रिवीजन और कह सकते हैं वहाँ वर्कआउट जितने भी है, चाहे ऑप्शनल सब्जेक्ट के हैं, इन सब चीज़ों को अब कम करना होगा और टाइम जो है अब ज़्यादा का ज़्यादा इन्वेस्ट करना होगा वो Prelims Examination पे, प्रारंभिक परीक्षा पे। तो ये आवश्यक है इस नब्बे दिनों में अब पूरी की पूरी ध्यान जो है प्रारंभिक परीक्षा पे केंद्रित करना होगा। तो कह सकते हैं अब से जो है प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी कह सकते हैं स्टार्ट कर सकते हैं। पहला पॉइंट तो ये हो गया। तो तीन महीना पूर्व से आप प्रारंभिक परीक्षा की Prelims Examination की तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट होगा मेक अ प्लान। नब्बे दिन शेष है, आप एक प्लान बनाइए। प्लान कहने का मतलब है कि तीन महीना शेष है तो तीन महीने में क्या क्या प्लान होना चाहिए, हमें कितना मॉक टेस्ट कवर करना है, करंट अफेयर को कितने बार रिवाइज करना है, जो स्टैटिक पोर्शन के जो बुक्स हैं, जैसे आ, मैं बुक्स एक बार आपको फिर से कह सकते हैं कि रिवाइज करवा देता हूँ। करंट अफेयर का तो आप कोई भी कह सकते हैं इंस्टीट्यूट से कह सकते हैं करंट अफेयर का जैसे स्टडी मटेरियल, मंथली मैगजीन्स वगैरह आप लेकर पढ़ सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। करंट अफेयर उसे कवर करना है, न्यूज़पेपर्स वगैरह से हो गया। और कह सकते हैं कि पहले हिस्ट्री के लिए स्पेक्ट्रम पढ़ सकते हैं आप, कह सकते हैं पॉलिटी के लिए लक्ष्मीकांत सब सर्वविदित है, सब जानता है। एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी के लिए कह सकते हैं शंकर आईएएस अकेडमी की आप पढ़ सकते हैं, आर्ट एंड कल्चर के लिए नितिन सिंघानिया पढ़ सकते हैं, और एनसीईआरटी की तमिलनाडु की Previous Year की बुक पढ़ सकते हैं। और रह गई ज्योग्राफी की, इलेवन ट्वेल्थ की आप एनसीईआरटी पढ़ सकते हैं, ज्योग्राफी की चार बुक हो गई, चाहे तो जीसी लियोंग भी पढ़ सकते हैं। तो ये और साइंस के लिए करंट अफेयर से कवर हो जाएगा। तो हिस्ट्री होगी, ज्योग्राफी होगी, पॉलिटी होगी, इकोनॉमिक्स के लिए आप रमेश सिंह प्रीफर कर सकते हैं या फिर एनसीईआरटी भी पढ़ सकते हैं नाइन टेन इलेवन ट्वेल्थ की। तो ये मोर और लेस कह सकते हैं कि प्रारंभिक परीक्षा के लिए मोर देन एनफ और सफिशियंट है, और बाकी जितनी भी चीजें हैं वो करंट अफेयर से कवर हो गई। तो ये कुछ बुक्स जो है आप इसे बार बार कह सकते हैं, कम से कम तीन टाइम तो आप कर, कर, कर सकते हैं कि रिवीजन करें ही करें इस प्रारंभिक परीक्षा के लिए। तो ये पहली चीज होगी जो कह सकते हैं कि तीन महीने में प्लान बनाए, कितनी बार रिवीजन करना है तो तीन बार करना है, कितने मॉक टेस्ट देने हैं आप कह सकते हैं Previous Year के जितने भी कह सकते हैं कि ट्वेंटी, कम से कम ट्वेंटी नहीं तो कम से कम टेन ईयर्स के, टेन नहीं तो फाइव ईयर्स के Previous Year के क्वेश्चन डाउनलोड करें।
UPSC की वेबसाइट पे अवेलेबल है। आप उस क्वेश्चंस पेपर को सॉल्व करें, क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे तो आपको पता चलेगा कि क्वेश्चंस किस प्रकार से पूछे जाते हैं, क्वेश्चन पूछने का पैटर्न क्या है, उसमें आपको कीवर्ड्स जैसे नॉट ओनली, इन सब चीज पे कैसे फोकस करना है। अब जैसे कोई क्वेश्चन दिया रहता है उसके चार ऑप्शन दिए रहते हैं, उस चार ऑप्शन के बाद फिर से चार ऑप्शन दे दिए जाते हैं। तो ये सब कह सकते हैं उलझनों भरा कह सकते हैं किस प्रकार का जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होता है, इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होती है जीएस पेपर वन में। तो इन सब चीजों को ध्यान केंद्रित करते हुए आपको मॉक टेस्ट और Practice सेट कह सकते हैं कि क्या अधिक से अधिक सॉल्व करना है। क्वेश्चन जितने सॉल्व करेंगे, जितने मिस्टेक्स करेंगे, उतने ही मिस्टेक्स से सीखेंगे और उस मिस्टेक्स से सीखने के बाद एक एक्सपीरियंस बिल्डअप होगा, एक कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप होगा जो आपको कह सकते हैं एग्जामिनेशन हॉल में मदद करेगा। तो आप प्लान को कह सकते हैं कि बनाएं कि कितने मॉक टेस्ट कवर करना है, कितनी बार रिविजन करना है, कौन कौन से बुक्स को रिवीजन करना है, करंट अफेयर कैसे करना है और कितना समय किन किन चीजों में हमें कह सकते हैं इन्वेस्ट करना है। तो ये प्रिपेयर अ प्लान नेसेसरी है। तीसरा चीज पे हम आते हैं कि फैक्ट और फिगर को रटना नहीं है, कॉन्सेप्ट क्लियरेंस जो है नेसेसरी है। आप फैक्ट फिगर को रट भी नहीं सकते, इतने फैक्ट फिगर चाहे हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, POLITICAL SCIENCE हो गया, साइंस एंड टेक हो गया कह सकते हैं, और फिर करंट अफेयर हो गया। आप कितने फैक्ट और फिगर्स रखेंगे? फैक्ट और फिगर्स रटना नेसेसरी नहीं है, नेसेसरी है कॉन्सेप्ट क्लियरेंस, कॉन्सेप्ट को समझना, आप कॉन्सेप्ट को कितने क्लियर वे में समझते हैं, आपकी कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग कितनी है, क्योंकि at the end of the examination आपको कह सकते हैं कि वहाँ क्वेश्चन पेपर में आप जितना विश्लेषण करने की क्षमता आपके अंदर होगी, आप तभी कह सकते हैं कि उस प्रारंभिक परीक्षा में चार ऑप्शन दिए रहते हैं, उन चार ऑप्शन में से फिर चार ऑप्शन दे दिया जाता है। बहुत सारे प्रश्न ऐसे लगेंगे कि चारों के चारों में से तीन उत्तर सही है, दो उत्तर दो उत्तर सही हैं, तो उनमें से सबसे श्रेष्ठ उत्तर या सबसे सही उत्तर को चुनना होता है। तो यह कह सकते हैं कि लेवल ऑफ कॉम्प्लेक्सिटी वो बहुत हाई होती है UPSC civil services prelims examination में। तो यह नेसेसरी है कि आपको जो है कॉन्सेप्ट क्लियरेंस चाहिए, कह सकते हैं memorisation of fact and figures और डाटा उतनी आवश्यकता नहीं है कह सकते हैं। तो कॉन्सेप्ट क्लियर, कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग आवश्यक है। तो यह आवश्यक है कि जब आप बुक स्टैटिक पोर्शन हो, करंट अफेयर्स हो या फिर Practice सेशन में जब आप कर रहे हो, उस वक्त कॉन्सेप्ट की अंडरस्टैंडिंग और क्लियरेंस को बढ़ाएं, ताकि आप प्रारंभिक परीक्षा में कह सकते हैं कि वो मददगार सिद्ध साबित होगा। तो ये तीसरा पॉइंट हो गया। चौथा पॉइंट मैं सबसे महत्वपूर्ण मानता हूँ कि कम से कम मैं पहले भी बता दिया हूँ कि previous year twenty year question आप कह सकते हैं कि आ, कोई भी आप जाएं स्टडी मटेरियल या स्टडी नोट्स जहां मिलते हैं, करोल बाग, मुखर्जी नगर या कहीं भी आप ऑनलाइन अमेजोन पे भी कह सकते हैं मंगवा सकते हैं, या फिर कोई भी ऑनलाइन ई कॉमर्स वेबसाइट पे जाएं, प्रीवियस ट्वेंटी ईयर को ट्वेंटी ईयर के Prelims Examination का कह सकते हैं क्वेश्चन पेपर आप का बुक जो है बुक मिलता है। आप चाहे से उसे टॉपिक वाइज मतलब सब्जेक्ट वाइज भी ले सकते हैं, या फिर मॉक टेस्ट वाइज या सीरियल वाइज भी आप उसे परचेज करके उसे सॉल्व करें। सॉल्व करने के बाद है कि उसे कह सकते हैं कि इससे एक अनुभव मिल जाएगा आपको कि Previous Year में क्वेश्चन पूछने का पैटर्न वगैरह क्या है, UPSC कमीशन जो है कैसे कैसे क्वेश्चन पूछती है, कह सकते हैं स्टैटिक का कितना क्वेश्चन आता है, करंट अफेयर का कितना क्वेश्चन आता है। तो ओवरऑल ओवरऑल कह सकते हैं कि एक आपका इंसाइट जनरेट हो जाएगा इस Practice से और Previous Year Questions देखने के बाद।
अब इसमें एक पॉइंट और मैं जोड़ना चाहता हूँ कि आप कम से कम एक महीना पूर्व, जब प्रारंभिक परीक्षा जैसे 27 जून को है तो एक महीना पूर्व आप मई में जाएं करोल बाग या कहीं भी, या फिर ऑनलाइन आप भी कह सकते हैं मंगवा सकते हैं, वहाँ बहुत सारे कॉन्टैक्ट नंबर वगैरह अवेलेबल होते हैं वेबसाइट पे। आप जब सर्च करेंगे कि UPSC STUDY MATERIAL या UPSC नोट्स, तो मुखर्जी नगर या करोल बाग से वो कह सकते हैं कि कोरियर भी करते हैं। आप अगर रूरल एरिया या बैकग्राउंड में है या फिर कह सकते हैं बहुत दूर दराज ग्रामीण परिवेश में अगर आप रह रहे हैं और प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आवश्यक है कि आप ऑनलाइन मंगा लें, अगर दिल्ली आना संभव ना हो तो। तो ऑनलाइन कह सकते हैं कि जो इस साल का जो है वो मॉक टेस्ट जो होता है कंडक्ट कराया जाता है, चाहे आप विजन IAS अकेडमी हो गया, इनसाइट ऑन इंडिया हो गया या कोई भी हो गया, कोई भी एक या दो इंस्टीट्यूट का आप जो है मॉक टेस्ट इस साल का, इस साल का प्रेजेंट ईयर का, इस साल का मॉक टेस्ट आप परचेज कर लें, कोरियर से मंगवा लें या जिस भी तरीके से अवेलेबल हो आप एसेस करें और उसे सॉल्व करें। तो एक या दो इंस्टीट्यूट का जैसे 20 से 25 मॉक टेस्ट आप घर में बैठ के जो है Practice करें, Practice करें। तो इन सब चीज़ों का अभ्यास करने से जो है आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा और इस बार का जो करंट अफेयर जो है वो भी इस बार का जो है मॉक टेस्ट से कवर अप हो जाएगा। तो ये कुछ चीजें रही। आ, तो जो कह सकते हैं कि सेट पेपर को, मॉडल क्वेश्चन सेट पेपर या मॉक टेस्ट को सॉल्व करना अधिक से अधिक, तो ये, ये चीजें होगी। और सबसे बड़ी बात मैं मानता हूँ पांचवा पॉइंट में है कि speed of solving the question paper. देखिए आपको दो आ, कह सकते हैं कि दो घंटे का समय मिलता है, उसमें 100 प्रश्नों को कह सकते हैं कि सॉल्व करना होता है जी एस वन में, और जी और सी सेट में 80 प्रश्नों का। सी सेट में भी कंप्रिहेंसिव टाइप पैसेज वगैरह दिए होते हैं और एनालिटिकल रीजनिंग वगैरह होता है। जो दोनों पेपर, चाहे पेपर वन या पेपर टू, भले paper two qualifying in nature है, पेपर वन से कट ऑफ निकलता है, बट दोनों पेपर जो है कह सकते हैं आपको दो दो घंटा का समय मिलता है। तो ये आवश्यक है कि आपका स्पीड, आपका मोमेंटम उतना होना चाहिए ताकि आप दो घंटों में उन प्रश्नों का जो है सॉल्व कर सकने में सक्षम सिद्ध हो। एटलीस्ट कम से कम 80 टू 90% तो आप क्वेश्चन सॉल्व कर ही लें, तभी आप कह सकते हैं कि कट ऑफ से अबव आप आएंगे। तो ये आवश्यक है कि आप जब भी घर में Practice करें, सेल्फ स्टडी करें, तो जो विद्यार्थी जो है कोचिंग इंस्टीट्यूट नहीं ज्वाइन कर पा रहे हैं मॉक टेस्ट देने के लिए, वो मॉक टेस्ट पेपर मंगवा के और स्पीड को कह सकते हैं बैरोमीटर रख करके दो घंटे में हमें इतने प्रश्न को एक, एक मॉक टेस्ट को दो घंटे में सॉल्व करना ही करना है। और जब तक आपका स्पीड नहीं होगा तब तक कह सकते हैं कि कोई मायने नहीं रखेगा कि आप कितने प्रश्नों को सही करते हैं गलत करते हैं। तो स्पीडोमीटर लगा के, बैरोमीटर लगा के आप कह सकते हैं टाइम को देख के एकदम एग्जाम हॉल की तरह आपको दो घंटे में प्रश्नों को सॉल्व करना है, तभी आप स्पीड और मोमेंटम कह सकते हैं कि वो डेवलप्ड कर पाएंगे और एग्जामिनेशन हॉल में आपका स्ट्रेस जो है वो कम रहेगा और आप प्रश्नों को कह सकते हैं सभी प्रश्नों को अच्छे से अच्छे कह सकते हैं कि उत्तर दे सकने में सक्षम सिद्ध होंगे और अच्छा मार्क्स आ जाएगा, अबव कट ऑफ एटलीस्ट तो आना ही चाहिए।
तो ये कुछ पॉइंट्स हो गए जो मैंने आपको बताया। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। और अभी कह सकते हैं तीन महीना से भी अधिक समय बाकी है, तो ये उचित समय है कि अब हमारे अपनी प्रिपरेशन को एक स्ट्रेटेजी कह सकते हैं, एक धार दें, जिससे कि हमारी कह सकते हैं सफलता जो है सुनिश्चित हो सके। So thank you, have a great day.